राजकुमारिया ऐसी गहने पहनती हैं है ना? अगर मैं होती तो बहुत अच्छा करती पता चला संस्क्रीन सही काम करती है अगर तुम उसे लगाना याद रखो सास नेने में भी दर्थ हो रहा है तुम बहुत ही बुरे लग रही हो हे भगवान बहुत बुरा जलता है लाना मदद करो आओ तुम्हे थोड़ा शान्त होना होगा मेरी मा को बता देना कि मैं उनसे प्यार करता हूँ कोई बात नहीं पर तुमारे पैरो को क्या हुआ है? तुम घर पर पुरा बीच ले आए हो अब तुम हर जगा रेत ले जाओगे बस मुझे मेरे शूज मिल जाए नहीं, नहीं मिलने वाली आउच! ये बहुत तीखी है एक सेकिंड रुको क्या मैं इसके साथ कुछ कर सकती हूँ? मैं इसका ध्यान रुखूंगी लगता है सांडोर्ज एक स्क्रबर में बदलने वाली है ब्रश को हुटा करे और पीछे की तरफ हॉट ग्लू लगाए चारू तरफ लगाए और फिर चपल की सोल पर लगा दे और अब कोन उपर थोड़े और ग्लू लगाए और इसके उपर थोड़े प्लास्टिक के जिवल्ज लगा दे जितने रंग पतने बहतर जब आप हील्स पर कर ले तो गे हो गया बहुत नी बढ़िया अब इसे शावर में रखे और अपने मिट्टी वाले पैर इसमें डाल ले अब मिट्टी बहुत ही आराम से निकल जाएगी और एक आल से इंसान के स्क्रब के बारे में क्या ख्याल है क्यूंकि एक टीन पीट हापी फीट होती है पूल पार्टी आपको बिलकुल ठका देती है और केविन इसे से जूँज रहा है येक्स कितना गन मचा हुआ है लगता है पार्टी बहुत मज़ेदार थी मैं अपने आखे भी नहीं खोल पा रहा क्या ये ज़क्की तो बहुत लंबी थी मैं इसके साफ कैसे करूँगा थोड़ी लुक आचे पिका समय है तो चलू मैं इसके साथ समय बरबाद नहीं कर सकता मुझे इसे और जवड़ी करना होगा हाँ इसे क्या हुआ है ओ चलो भी मुझे पता है मैं इस पुरानी तरीके से करूँगा ये इस तरह क्यों चपक रहे है ये बहुत ही बुरा है लगकाय मैं इसे और भी खराब कर रहा हूँ हाटो मुझे से क्या ही कनफेटी और भी कन मचा सकती थी मेरा मतलब है ज़रा देखो इसे वैसे ये ही इसका हल हो सकता है जाड़ू पर डबल साइड़ी टेप लगाए बाकिंग को हटाए और काम पर लग जाए अब सफाई देखना ये बहुत अच्छे से काम करता है अब मॉम कुछ पता नहीं लगा पाएंगी फिख मुझे कर जाना होगा सोफिया मैं बहुत देर तक सोया और उसी बज़ा से मैं बहुत अच्छा लग रहा हूँ और मुझे भी चाहिए होगा क्या मुझे अच्छे करनी चाहिए ये बहतर है हेई आज तुम्हारा दिन होने वाला है हेई चलो भी उर जाओ तुम्हें लगता है ये मज़ा था ओ नहीं अब इसमें जर्म्स जले कर और मेरे पास सिर्फ यही ब्रश है मैं ट्राइ करता हूँ मेरा माल्थ वाश इसे डिसिनफेक्ट कर देगा बस इसे थोड़ा सोप ने दो अगर तुम ध्यान से देखोगी तो तुम्हें ये जर्म्स जाते हुए दिखेंगे छीक है अब तुम सेफ हो क्या ये पका क्लीन है हाँ छीक है मुझे कुछ नहीं दिख रहा कुछ बुरा चलता हुआ भी नहीं तो तुम किसका इकजार कर रही हो स्टीविन जी हाँ, तुम्हें किसे बुलाओ केट, बोट पर आजाओ मैं ये सॉल्व कर सकती हूँ बस प्रे को नीचे कैरी करना है और फोर उपर जाएगा और नाइन से ये खतम हुआ ओ, आ, हाँ चलो सेट पर जाओ ये हुआ क्या है हे भगवान मुझे भूख लग रहे है सीक्रिट स्नाक खाए हाँ, ये तो खाली है मैंने ये पहले ये खालिया बस रैपर्स बचे है हरे नहीं, अब क्या होगा कैंडी सेव हाँ, बल्कुल जब की हुई कैंडी स्टीजर्स यही तो रखती है और उसमें बहुत कुछ अच्छा होगा नहीं अगर मैं सेव कोल लूँ तो मैं वो सारी ले सकती हूँ हाँ, अब कुछ बढ़ा करने के बारे है हाँ, इस सेव को खोलते है हरी नहीं, मुझे कोड नहीं पता मुवीज में तो यह बहुत आसान होता है हरी नहीं, पासवर्ट तो यहीं लिखा है खेर, अगर मुझे मैट आती होती अह, मैं मैट पर इती बुरी क्यों हूँ यह मैं फिंगर्स पर दुकाउट नहीं कर सकती रखो, मेरे पास पोन है लेकिन, मैं चार्ज करना भूल गई के, तुम यहाँ क्या करे हो ओ, मुझे लगा टीचर आ गई आओ, मेरी मदद करो ओ, क्या डी सेफ समझ गई, आसान है हाँ, अब यह देखो पहले, मैं एक्वेशन कॉपी कर लेती हूँ यहाँ एक लाएं, और फिर एक प्लास और फिर पहला सिक्स और उसे तरफ भी यह करेंगे अब हम इस साइट को सॉल कर लेंगे यह आया सिक्स फिप्टी और अब दूसरी साइट को जो आया तुफॉटी और राउंड नमबर्स आड़ करने में बहुत आसान होते है और यह टोटल आ गया 890 और अब हम वापिस 602 को आड़ करेंगे और अब 8 को 890 से माइनस कर लेंगे और यह आ गया 882 हमारा फाइनल आंसर हो गया यही कोड है ला जवाब तम मैक में बहुत अच्छी हो चलो अपनी कैंडी बापिस लें यह काम किया यह कैंडी से बहरा है वहाँ क्या चल रहा है ओ नहीं वह बापिस आ गई हमें बस भूख लगी थी जी हाँ चलो अब देखीं यह कैसे सॉल्व करना है यह बहुत बोरिंग है मैं इसे लिख लेती हूँ क्या पता टेस्ट में आ जाए क्या तुम समठ रही हो हाँ तो अगले स्टेप है यह तो बहुत जादा है यह सब इतना मुश्किल क्यों कर रहे है सच में हरी नहीं केट इसमें हसने की क्या बात है इससे करने का एक आसान तरीका भी है देखू मैं आपको हैक दिखाती हूँ यह 80 पसेंट है तो हम 8 लेंगे और यह 90 है तो हम 9 से मैटिप्लाइ करेंगे यह आया 72 जो क्या आंसर है यह कैसा मजाक है इतना आसान वाह यह कितना आसान है मैं इस सारी नोट शाटा देती हूँ और अब केट का बताय हुआ पढ़ना लिखती हूँ फ्यू शान्ती मिली यह कौन लड़का है ओ नहीं यह नहीं हो सकता यह तो बहुत ही खराब हो गया हे केटे केटे तुम क्या सोच रही हो मैं क्या इस्तिमाल करूँ लेकिन यह टावल्ज बहुत सुंदर है मैं इक कैसे कर सकती हूँ नहीं मेरे इसा दिल नहीं है यह शायन अब देखो टावल को इस तरह के स्क्रिप्स में काटे और कोने पर होट ग्लू लगाए और एक लाइन बीच में और फिर दूसरी तरह अब दूसरी श्रिप्स को उसके उपर रख दे और जब यह सुख जाए स्प्रेंग को इसके बीच से निकाले और एक कोने पर काट मार दे अब इसे टांग दे अब कभी बिगर से टॉलेट पेपर खतम नहीं होगा और अब ब्लूस वाला उपर रख सकते है यह अब तक किस सबसे अची चीज़ है कभी कभी सबसे बुरे समय पर टॉलेट जाना पड़ता है जैसे होंवर करते हुए इंतजार करो ओ ओ नहीं हो सकता बाल बाल बचा और हो गया टॉलेट पेपर जाए होगा इतनी पेज मत खीचो केविन हाँ? वो कहा गया? बहुत कुछ सा आता है अब मैं क्या करूँ? हे! यह पेण काम करेगा सोचो केविन, सोचो अभी के लिए यह रोल को पकड़ेगा हाँ, हो गया देखा, इसे रोल भी कर सकती है जब यह अपना काम करें तो आप भी चलो जाओ यहाँ से बिल्कुर तास गे भरा विसकर्स, नहीं तुम एक क्यूं करती हो और हम मुझे यह विसाफ करना होगा तुम एक बुरी बिली हो विसकर्स एक रोल भी खराब हो गया अब हम क्या करें? लेकिन निराश ना हो मेरे पास एक परफेक्ट आइडिया है इस बारिस के उपर अपना हेर टाय लगाए अब विसकर्स इसको नीचे नहीं उतार सकता हाँ, ये काम कर रहा है बहुत ही अच्छा मैं इंटर्व्यू के लिए नए अबलेशर लाया लेकिन शोट ठीक नहीं लग रही ओ, मुझे पता है पर यहाँ कोई टाय नहीं दिख रही ये बढ़िया है चलो भी मुझे एक ही चाहिए थी, लेकिन ठीक है मुझे नहीं लगा देना चाहिए ये बहुत गंद है ये दर फेट होंगी भी नहीं जो भी है इसे कही तो जाना ही होगा चलो अंदर चलो केविन तुम्हे हुआ क्या है ओ, मार क्यो रही हो तुम कपड़ों के साथ ऐसा नहीं कर सकते तो चीज इफेगने से क्या होगा लेकिन इसे मुझे उला जवाब आइडिया आया इसके लिए आपको एक हैंगर जाएं और टॉलिक पेपर या पेपर टावल रोल्स इन्हें रिंग्स में काटें एक रिंग्ले और इसके उपर होट ब्लू लगाएं और इसे हैंगर पर लगा दें लगाते जाएं और इससे एक पैटन बन जाएगा इसे सूपने दें और ये हो गया चलो आगे बढ़ो, यहाँ एक और हैंगर आ रहा है और इस पर काफी समान है इतना ओर्गिनाइज़ रहना अच्छा लगता है और मैं ही करता हुआ और भी अच्छा लगता हूँ यह जिप्स बहुत अच्छे हैं क्या, खत्म हो गई? हाँ, स्नाट टाइम खत्म हुआ शायद किसी को अपना कच्रा जरूर भार फेकना चाहिए यह तो बाहर आ रहा है यहां मैं ही क्यूं हूँ जो हमेशा कच्रा बाहर फेकती है यहां हर जेगा कच्रा है हाँ, हम इस घर में बहुत चिप्स खाती है वैसे ही काम नहीं किया अगर मैं कच्रा ले कर जाती हूँ तो मुझे वो सब भेरना पड़ेगा भारी जाकेट, हैट, ब्लाव और वो सब हाँ, मैं वो सब नहीं करना चाती लेकिन मैं इस काम का रास्ता निकाल सकती हूँ हमें जरुरेथ है सिर्फ इसकी उल्टे टेवल एक्सपर इस तरह से फ्लास्चिक के थेली चड़ाए इस तरह किसे अब अपने कच्चा फैटने की काम से थोड़ा समय और चुटकारा पासकते हैं ये, मैं मान नहीं सकती कि केट और मैं तीन साल से दोस्त है हैपी फ्रेंड इवर्सरी केट हो, तुम ही भी लेली तु, हम तीन साल से दोस्त है इसी खुशी में मैं तुमारे ले तौफ आलाई हूँ ओ, वा, तुम कितनी प्यारी हो इससे पहले कि तुम ये खोलो मैं जब इसे रिश्रूम होकर आती हूँ ओ, नहीं मैं लेली के लिए तो गिफ लाना भूल है गए ओ, ये काम नहीं करेगा लेकिन ये करेगा मुझे ये बस हे रिलास्टिक चाहिए और काम हो गया अगर आपको आखरे मिनट पर गिफ चाहिए तो ये हैफ ट्राई करें अंदर के तरफ एक टावल को फोल्ड करें इस तरहां, अब नीचे से लेकर टावल को उपर रोल करें अधे इससे पर ही रुख जाए अब उपर से भी इसे ऐसी ही करें जब तक ये दोनों रोल्स ना मिलें अब रोल्स को बीच में फोल्ड करें और एक के कोन उसे घुमाती हो दुबारा इसे इस तरह फैला कर उपर चढ़ा दें ये कुछ ऐसा दिखेगा जब आप एक हेर्टाई को इस तरह लगा दी तो दो छोटी हेर्टाई ली और इस तरह दो को उपर लगा दी अब एक रिब बन ली और जहाँ आपने पहली हेर्टाई लगाया था वहाँ बांदी क्या आप समझ पा रहे है ये क्या है आप समझ गए ये एक सुन्दर सा टेड़ी बेर टावल है हौँ, क्या ये प्यारा नहीं है आपने सोच अभी नहीं होगा कि एक हैंड टावल है, है ना ओ, तुम आ गई हौँ, क्या ये में लिए है तुम बहुत अच्छी हो मुझे बहुत अच्छा लगा जितनी मुझे हमारी दोस्ती लगती है अ, क्या केट बंदर में बदल रही है इस तरह से एक ही बार में इतने केले कौन खाता है और वो अभी भी खा रही है छीक है केट, मैं वो सारा समान ले आई जो तुमें चाहिए ओ, नहीं, लिली इस केले के चलके से बहुत बुरा गिरने वाली है ओ, हो, लगता है ये बहुत बुरा होने वाला है अपने आपको बच्चाओ, लिली हाँ, अब वो नीचे गई नहीं, क्या क्टिस को बचाओ क्या क्टिस गे गया और लड़की भी तुम बोहत बुरा गिरी दोस्त क्या तुम छीख हो लिली? यह तुम बोहत बुरा हुआ अउ ये कैक्टिस तो काटीदा है ये लो, ये केली का चल कलो ये काम करेगा मैं इसके साथ क्या करूँ? ओ, मैं समझ गई तुम क्या कह रही हो मैं ये बनान अगलाव से अपना क्याक्टिस उठाऊंगी अगर आपको कभी क्याक्टिस को पॉर्ट में डालना पड़े तो एक पुरानी के लिए के चलके का इस्तमाल करें अपने उंख्लियों को बचाने के लिए अब देखो काटे वाले देखा बल्कुल नई जैसा बहुत अच्छा है अगर हो सकता तुम्हें तुम्हें जरूर गले लगाती चोटी क्याक्टिस साफ सफाई सफाई हो रही है मुझे साफ कम्री बहुत पसंद है ये कम्बल फोल्ट कर देती हूँ इसे खुद करना तो मुश्किल है अगर मैं इसे ऐसे ट्राइ करूँ ठीक है इस बार मैं एक कर दिखाऊंगी ये इतना मुश्किल क्यों है तुम्हें बताए अब मैं ब्रेक लोगी अब मैं समझी काउट मॉन्स्टर ये मैं ही हूँ मैं इस ब्लांकेट के पीछे थी जो मुझे सट्सल्ड नहीं हो रहा हूँ सचमे चलू भी मैं मदद करती हूँ तो मैं बस इसे फषपर रखना है इस कोने पड़ दो फोल्ड करो और अब उस तरफ से फोल्ड करो इस कोने को भी खीज कर इस तरह फोल्ड कर दो अब इसे आधे में फोल्ड करो और तुमारा काम हो गया इसे लास्ट से थोड़ा टक भी कर सकते हो टाडा अच्छे से फोल्ड किया हुआ ब्लांकेट वाह सिखाने के लिए शुक्रिया अब सब साफ है हाइफाइफ ये गेम बहुत मश्किल है मैं बहुत अच् मज़े कुछ पीना चाहिए मेरे ड्रिंक कहा है वो लगा मेरे पीछे आ रहा है ओ नहीं मैंने सोड़ा अपने उपर गिरा लिया देखो ये रहा स्ट्रॉ और ये चीज़े थोड़ी आसान मना देगा ओ स्मार्ट अब मैं खेल सकती हूँ और पे भी सकती हूँ बस थोड़ा स्ट्रॉ मेरी मुँ में आ जाए रुकू अब क्या हुआ यहाँ आओ स्ट्रॉ अब उसे और मदद चाहिए सुनो स्ट्रॉ निकालो अब स्टाप को घुमाओ और स्ट्रॉ इस में फिटा आ जाएगा वाला अब ये हिलेगा नहीं तुम इतनी समझदार कैसे हूँ आँ वो सही कह रही है ये काम करता है चीक है अब गुबबारी ये पार्टी बहुत मजिदार होने वाली है और सबको गुबबारी पसंद है ये लोग बेलकुल सही हवा बस ऐसे बांध ना है ओफ ये अतना मुश्किल क्यों है रुको वापस आओ और ना बंद करो पार्टी के लिए मुझे तुमारी ज़र्वत है हेई पार्टी के तैयारी कैसी चल रहे है ओ माफ करना मैं बस एक गुबारी फुलानी की कोशिश कर रहे थी सच में? ओ मैं तुमारी मदद कर सकती हूँ तुमारी अलमारी में सेक्रिट वेपन है एक कोट हैंगर देखो मुझे को बारा दो और मैं तुम्हे दिखाऊंगी बस तुनी को हैंगर वायर्स पर लपेटो तो इससे उपर करके हैंगर से निकाल लो अब इसे टाइट कर लो हो गया वाह आसान और बहुत अच्छा इससे तो सब बहुत आसान हो जाएगा चलो पार्टी शुरू करें वूँ पार्टी टाइम मसे करो ये रहे तुमारे लिए दो बेरी केक्स मसे करो मैंने इसे पहले कभी ट्राइए नहीं किये मिस क्या अब हमारी ब्रिंग्स ले आएगी फ्लीज हाँ बलकुल जैसा मैंने कहा मज़े करो मेरा बहुत चमेसे मन कर रहा था लेकिन मैं खोल लहीं पा रहा क्या मुझे बॉटल ओपनर मिल सकता है मिस हलो ये मेरे हाथ पे लग रहा है मुझे पता है क्या करना है मैंने एक लड़की को यह ऑनलाइन करते हुए देखा था मैं ये कर नहीं पा रहा मुझे कुछ मजबूट चाहिए क्या पका तुम ये करने वाले हो और पका तुम्हे पता है कि तुम क्या कर रही हो मैं इसे उस्तमाल करके करूँगा हेई बहुत हुआ मैं आखेर फेर कर थग गया हूँ ये काभी मजबूट है क्या हो गया वोह वोह तुम बस एक रिंग इस्तमाल कर सकते हो यहां मैं दिखाती हूँ क्या तुम देख रहे हो अपने हाथ को क्याप के उपर रखो और फिर खीचो वोह अब तुम्हारे लिए मुझे लगता है गन कुछ जादा ही हो गया था तुम लोगों को ये चाहिए था है जो भी है हाँ हम रिसोर्स फुल है वोह देखो तो स्टीवन कितना फोकस्ट है थोड़ी से ग्रेस मुझे हाइस्पोर लेने से नहीं रोकेगी क्याफीन दो तुम जाने वाले हो जॉंबीस कुछ गंटों में मिलते है तुम कितने गंटे से खेल रहे हूँ स्टीवन मैं तुम से बात कर रही हूँ एक तुमने आखे बार कपड़े कपड़ों थे ये जिता बहुत गंदी है मैं अपनी गेम में बिजी था ये सब ठीक करो भाई मूट खराब कर दिया चलू भी, फिट करो साथ बच चुके है लाना कभी भी घर आ जाएगी समझ गया ये सब यहां फिट हो जाएगा, है न? जब हम ये सब कर दे सकते हैं तो सफाई क्यों करना मैं टेबल जाफ कर देता हूँ मुझे उससे कुछ नहीं सुनना ओ, हे लाना देखा, सकती ने काम किया थर्मू स्टार्ट के लिए भी नहीं चलेगा जाकेट उतार देती हूँ यहां कौन मरा है? मुझे यहां से ये समान बाहर निकालना होगा अपने मुँ से सास ले सकती हूँ है न? इन खप्डों को सुनकर तो पोई भी मर जाए वो अपने खप्डे क्यों नहीं धोता? एक सेकंड रुको मुझे पता ऐसे कैसे छुटकारा पाना है सबसे पहले एक सानिटरी नापकेन को खोली फिंस को याद से खोली और अब उसके उपर पूरा एक धकन फाब्रिक सॉफनर डाली अब ये तयार है बहुत अच्छे खुश्बू है मैं इसे यहाँ फ्लॉसिक में लगा दूँगी अब अच्छी खुश्बू आने दो लेकिन स्टीवन अब नहीं बचेगा ओ स्टीवन जी हाँ इस एक्विशन को सॉफ करने के लिए एक रेस होगी मैं ही जीतने वाली हूँ देख लेते हैं ठ्री और शिर करो देखो वो कितनी मेहनत कर रही है रुको ये कोई रेस है खेर जो बेहर तो मैं ही जीतूँगी वो क्या कर रहे है नेर्स पायल कर रहे है ये बहुत ही बेवकोफ है अभी तक उसने इसे सीरूस लिया कॉफी? ये उसे कहां से मिली? और एक कैंडी बार भी? वो लांची क्यों नहीं कर ले थी? हाँ, मैं तो लिखती जाओंगी मेरा हो गया क्या? अरे नहीं, ये कैसे हो सकता है? मैंने तो अभी एक्वेशन पर सॉल्व नहीं की वो कुछ जादे ही महनद कर रहे है और मैंने दिमाग चलाया है पहले हम फर्स नमबर्स को उपर रखेंगी और सेकंड नमबर्स को साइड में हाँ, फ्री टाइम्स सेवन हुआ, ट्वेंटिवान तो मैं इस नमबर्स को इस कोने पर रखूंगी हाँ, अब अब अगला स्टेफ सेवन टाइम्स वान, यह असान है सेवन ही तो हुआ, और यह बीच की बॉक्सस में आएंगे यह आया फोर टाइम्स सेवन जो है ट्वेंटिएट अब यह जाएगा आखरी बॉक्स में पहला नबर टू है और अब इन दोनों बॉक्सस को साथ में मिला देंगे जिसमें आया वन अब आगे की बॉक्सस सेवन प्लस टू हुआ, नाइम तो अभी नीचे आएगा और आखरी नमबर एट थी यही है आंसर ट्वेंटिवान नाइटिएट सॉल हो गया हाँ, मुझे यही मार्कर चाहिए लो, मैं अपनी राइटिंग शुरू करती हूँ ओ, केविन के बाल कितने संदर है वो बहुत प्यारा है एक दम प्यारा पूरा दिन देख सकती हूँ वो, मैं दिन में सपने देख रही थी ओ, नहीं नहीं, नहीं, नहीं मैंने उसका नाम और दिल बना दिया हाँ, यह राहे रेजर यह नहीं आ रहा यह मिट नहीं रहा मैंने गलत मार्कर इस्तिमाल कर लिया ओ, एक पानी का ग्लास मदद करेगा थोड़ा ज़ादा पीले दे है हाँ, अब मैं तयार हूँ और अब स्क्राबिंग चलो भी, चलो भी, चलो भी मेच चाओ, कुछ भी नहीं हुआ यह किसी गाम का नहीं है अब मैं क्या करूँ लोगे देखेंगे तो मेरे बार में क्या सोचेंगे हाँ, यहाँ क्या चल रहा है हाँ, पर मुझे माफ किजएगा पर यह नहीं हटेगा कोई बात नहीं, मेरे पास मदद के लिए एक चीज़ है तुम्हें यह वाइट बोर्ड मार्कर चाहिए तो मैं बस वाइट बोर्ड पर यह पर्मनेंट मार्कर लगाना है हर लाइन कवर हो गई हाँ, देखा तुम्हें और मैं एरेजर इस्तिमाल करूँगी देखा, अब यह एरेजर के साथ एक दम निकल गया ना स्क्राबिंग की भी जरुट नहीं पड़ी तड़ा, अब यहाँ हमीशा के लिए केवन नहीं लिखा हुआ ओ, यह काफी बहतर है ही बगवान, केवन आ गया तुह, बच गई कोई बात नहीं, मैं अपना मून नहीं खोलूँगी मुझे पेंसल सबसे अच्छे से शाप करनी है मुझे ठीक आ रहे है हे, क्या मुझे? अच्छू मुझे माफ कर देना इतनी ज़्यादा पेंसल शेवेंग्स अब मुझे बुरा लग रहा है ओ, रुको शाइद ये काम करेगा हाँ, बलकुल यही हल है ये दो बारा नहीं होगा जी हाँ, ये रहा मेरा टिक तक कंटेनर हम कैंडी निकाल लेंगे और धकन को निकाल कर पेंसल शाप नहीं यहाँ फिट होगा टॉप कंटेनर पर लग जाएगा अब मैं गन मचाय बिना अपनी पेंसल शाप कर सकती हूँ क्या मैं तुमसे एक सवाल पूट सकती हूँ हाँ, मैंने उसका हल निकाल लिया देखो वाह, क्या बात है हाई, माम हाई, स्वीट हाट तुम यह कहा से आई हूँ मैंने बस अभी फर्ष साफ किया था अभी से साफ करने का यही तरीका है है, अगर यह माम के तरीके से किया जाए तो याइक्स, यह बहुत बुरा होगा ओ, मैं क्या करू शादी काम आएगा एक हवा से भरावा गुबारा लिंग और अपना गंदा शोस पर रखकर हवा निकाल दे जब हवा निकल जाएगी तो यह शू प्रेटेक्टर्स बन जाएगे क्योंकि हमें गन नहीं मरचाना चाहिए है ना माम ओ, तुम तुम मुझे मला ही दोगी आखरकार, मैं वीडियो गेम ट्राइ करूँगी हाँ, तीन बज़े तक मीट डिफ्रॉस्ट करना है अभी तो उसमें तीन घंटे है और अब चलो जांबी को मार डाले पर ऐसा क्यों होता है ये गेम खेलते हैं टाइम का पता ही नहीं चलता मेरा स्कूर्ट यो नहीं बढ़ रहा तुम नहीं तीन बज़ गए पर मीट का क्या माम तो मुझे मार ही देंगी कैसा नहीं हो सकता कि ये ना जमा हो यार, मुझे जल्दी जल्दी करना होगा चलो, चलो, टीक प्रॉस्ट हो जाओ क्या ही गर्म हो रहा है बहुत स्लिपरे है ओ, मैं अपने बॉडी हीट का इस्तमाल करती हूँ ये तो बलकुल बर्फ है इससे गर्म हावा आती है, है न? ओ, नहीं, ये भी काम नहीं कर रहा अरे, इसका हल तो मेरी आखों के सामने है पतिले को उल्टा रखें और उपर फ्रोजन मेट रखें अब दूसरा पॉट इसके उपर रखें सीधा करके और इसमें गर्म पानी भरें बस कुछी मिंटों में आप देखेंगे इसका असर शुरू हो रहा है देखा और गंद भी नहीं मचेगा क्योंकि ये बैग में है बस कुछ मिंटों में पॉट को हटा ले और मीट पकने के लिए तयार है टाडा ओ हे मॉम हाँ, मुझे याद है मैंने मीट बोला था बाल बाल बची फ्या ओ, ये क्या है एक पार्टी, मुझे जाना है पर मुझे चेंज करना होगा क्या या कुछ पार्टी वाले कप्रे है और इसके बारे में क्या ख्याल है वहाँ पुरो धेर इकठा हो रहा है केट मिल ही गए मैं पार्टी में बहुत प्यारी लगने वाली हूँ हाँ, बिल्कुर सही चॉइस है रख जाओ और इन कप्रो को कौन सभालेगा मैं घर आ के कर सकती हूँ नहीं मैं पार्टी के लिए लेट हो रही हूँ इसे साब करने के लिए तो बहुत समय लग जाएगा हाँ, मुझे पता है क्या करना है एक चेर के बाग पर पिलो केस डाले और इस तरह डाल दे और इस तरह लगा दे, अब इसमें कपड़े डाले और एक ही मिनिट में सब साफ हो गया और मॉम भी आ गई किसे पता था, वो अपनी सबसे फैंसी जूलरी तुमें दे देंगी साफ सफाई रखने का एनाम शुक्रिया, बाई मॉम नुट्यला से भरे एक चम्मच से जादा इस दुनिया में और क्या बहतर हो सकता है ओ यार, ये बहुत स्वादश्ट है मेरा हो गया अब तुम जाओ सिंक में माम्स को बच्चों के गंदे बरतंद होना पसंद नहीं आता मैं वो बाद में साफ करने ही वाली थी हेई, ये तुमेरे हैबी नहीं ये सारे बच्चन मुझ पर क्यो थो पे जा रहे है ये तो बहुत गलत है एक मिनट रुको शायदी ने साफ करने का एक रास्ता है इस हाग के लिए स्पॉंज की रफ साइड अलग कर लें और उसे इस तरह काटें आखिर में आपके पास 5 सेक्शन्स होंगे रबर क्लाव और हाट ग्लू गन ले और इस तरह हर उंगली पर और हथेली पर ग्लू डाले हथेली पर येलो स्पॉंज पीस रखे और हर उंगली पर रफ पीस अब बर्तुन से भाया पूरा सिंग साफ करना इतना मुझकल नहीं अपनी क्रस्टी स्पॉंज हांज की मदद से और इस हाग से सपाई का बहुत समय बच जाता है देखा और आप अपनी मॉम के आखों में एक हीरो बन जाएंगे सब कुछ साफ सुत्रा अचा लगता है मुझे धूल भड़े घर से नफ रख है साफ घर से दिमाग भी साफ रहता है आखिरकार मैंने उन्हें धूंट लिया उपस ये क्या है हे मामी क्या आप मुझे स्टोरी पर कर सुनाओगी मुझे माम कर दो हरी अभी मैं बिजी हूँ पर मुझे ये बुक बहुत पसंद है ये देखो यहाँ पर कितना कच्रा है माम, मामी, माम देखो मेरे पास क्या है मामी को सफाई करने दो डेविट पर ये बोरिंग है आप तो मज़े क्या करती थी सफाई करने में मज़ा आता है तुम्हे भी ट्राइ करना चाहिए फ्लोर जब ही चमक उठेगा मैं अब अपने तरीके से मज़े करूँगा इस शांदार गाड़ी के साथ माम को कोई आड़ या नहीं कि अब क्या होने वाला है ये शूर कैसा है सब तयार है अब तुम जाओ ये बहुत अजीब है आपको बहुत जल्द पता चलने वाला है जाओ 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 ओ नहीं मेरा खुबसूरत मॉप ये खराब हो गराओ यहाँ पर आओ अभी क्या ज़रूरी है ठेक है मुझे माफ कर दो मामी अब मैं ये सब साफ कैसे करूँगी रखो मेरे पास ही काट या है मुझे ये देखने दो तुम्हें ये वापस मल जाएगी लगता है मैं जानती हूँ कि फ्लोर को कैसे साफ करना है मैंने मॉप को कार के हेट से अटाच कर दिया है चलो ट्राइं करकर देखे मैं ये हर रोज कर सकता हूँ बखो तुम कर सकती हो शक्रिया मॉम हमा खिरकारा गर हमारा नया घर यहाँ बहुत सारे मकडी के जाले है काश यहाँ पर मकडी ना हो चलो इस टगा को साफ करना शुरू करे अच्छा एडिया है ये बेहुदा है ये मुश्कल था लेकिन अब ये अच्छा दिखने लगा है चलो बागी के कमरे भी साफ करे ये एक अच्छा फ्लान लग रहा है वो इसे फ्लश कर सकते थे ये बेहुदा है यहाँ कौन रहता था चलो कोई बात नहीं टॉलेट कौन साफ कर रहा है नहीं, बेलकुल नहीं ये लोटे वेट एक है अगर तुम फ्लान लगा ही हो मिलते है ये बहुत गलत बात है अब डर का सामना करने का वक्त है मैं ये कर सकती हूँ ये बस पी है कहले मुझे तयार होना होगा मैं नहीं चाहती एक पी स्प्लाश वापिस आए कोई रहम नहीं कितनी गंदी बद्व है एक मिनट रुको मेरे पास बहतर आडिया है मैं टॉलेट बोल के आसपास टॉलेट पेपर लगा दूँगी बेकुल इस तरहा आप मुझे विनेगर चाहिए और ये बोटल मैं विनेगर को बोटल में डालूँगी और उपर से से बन खर दूँगी अब टॉलेट पेपर के उपर विनेगर स्प्रे करेंगे मुझे इसे अच्छे से गीला करना है फिर मैं टॉलेट को फ्लेश कर सकती हूँ ये देखो, फी का कोई दाग नहीं बचा वाओ, मैं जानता था तुम ये कर सकती हो तुम इसे ले सकते हो सिंक साफ करने में तुम्हें इसकी जुरुत पड़ेगी पर हम पहले बात नहीं कर सकते जिन्दगी कुछ साधे लाने वाली चीज़ों से भरी है जैसे के इस प्राश क्यान ने थेली चड़ाना चलो में तुम्हें इसे करने का एक आसान तरीका बताती हूँ के हो सकते हैं कि ये सेफ ना हो लेकिन इस बैग में तुम हवा भरने के लिए पहले अपने सर पर डालो देखा, बस एक बढ़िया लाइफ हाग अपनी जिन्दिकी को आसान बनाने का अच्छा है है ना, सफाई करने की सबसे अची चीज़ इंतजार करना जब आपकी मां घर से जाए नेट्फलिक्स? मैं आ रही हूँ लेकिन एक पॉपकॉन का डबा भी एक हारर मुवी देखने के लिए अची चॉइस नहीं ओ नहीं, पॉपकॉन पूरे फर्ष पर पैलने वाला है लगता है लेली को ये साफ तो करना ही होगा चाहिए वो इसे पसंद हो या नहीं रिमोट कहा है? मैं जॉंबी इसको रोकती हूँ बाल बाल बची ओ नहीं, मेरी माँ घर आने वाली है और मैंने कुछ भिसाफ नहीं किया क्या ये टॉइ रिमोट काम करेगा? टॉइ कार बचा नहीं आ गई ओ हाँ, मैं इसे कुछ कर सकती हूँ अगर ये मेरा काम कम करती तो एक आसान सफाई के हाग के लिए ऐसी रिमोट कंट्रोल कार के साथ जाड़ू के ब्रिसिल्स लगाएं अब कुछ ऐसे प्लास्टिक से टाइस निकाले गाड़ी के आगे से बांधी ध्यान रहे कि ये टाइट रहे और इसे दूसरे साइट भी डाले ये थोड़ा ट्रिकी होगा लेकिन ये ज़रूर काम करेगा तो चलो टाइस से फाइट प्लास्टिक कट ना भूले वो तो इसे मैं कहूंगे दो हजार भी इस के सफाइट दोस्तो चलो इसे काम पर लगाएं एक साधारण जाड़ू के मुकाबले आप इसे बहुते कम समय में कर लेंगी हाँ ये तो बलकुल साफ है अब बस आपको कच्रे के डबे में ये कच्रा डालना है चीजे कभी इतनी आसान तो होई ही नहीं आज का दन बचाने के लिए शुक्रिया टॉयकार एक अच्छा दन बुरे में तब ही बदल जाता है जब आप इतने सारे गंदे बरतन देखते है खाश मेने कल रात को ही कर लेती आज से बहतर कुछ नहीं है ना बरतन धोने में समय तो लग ही जाता है है ना लेकिन अगर आप एक बार ये शुरू करते हैं तो उसे खाली होता जाता है छीक है ये हमारी आखरी प्लेट है दोस्तों लेकिन मुझे भूख लग गई रोको मैं क्या कर रही हूँ मैंने अभी अभी ये सब साफ किया है मुझे और बरतन गंदे नहीं करने अगर आपको प्लेट इस्तमाल करनी है लेकिन धोनी नहीं ये हैक आपका दोस्त बन जाएगा इससे बले कि आप प्लेट इस्तमाल करें इसके उपर एक प्लास्टिक राप चड़ा दें और अब आपको जो भी खाना है वो इसके उपर डाल दें ओ, ये पास्ता देखने में बहुत अच्छा है है ना, एक भी बर्तन घराप के बिना इससे आराम से खाओ और जब हो जाए तो प्लास्टिक को हटा दो और काम हो गया तो ये बर्तन दोने से काफ ये असान था है ना ठीक है तो मैं बहार जाने के लिए तैयार हूँ मेरी हाट और मैं चली पर मैं यहां से कैसे निकलूँ जब रास्ते में एक केट का बेकार वाक्यूम है ग्या मुझे पता था ये होने वाला है हे केट, अगले बार तुम ये करोगी तो ये रस से इस्तमाल करना हाँ, मैं इसके साथ क्या करूँ बस सोचो कि एक बाक्पाक कैसे काम करता है छेक है, ये भगवान एक बाक्पाक ओ, हाँ, एक बाक्पाक ये हाट आपको बहुत बार गिरने से बचाएगा वाक्यूम के दोनों तरफ कुछ स्ट्रेची बंजी रोब डाली जब ये बन जाएग, तो इसमें अपनी बाज भी डाली और इसे एक असली बाक्पाक की तरह पहने अब आपको पीछे, कोई भी ट्यूप नहीं छोड़नी पड़ेंगी देखा, अब ये वेकुल साफ पर्ष है एक ही बार में सफाई करते रहोके ओ, मैं ख्रास के लिए बहुत लेट हो गया हूँ गाह, क्या मेरे पास कॉफी के लिए वक्त है मैं बस जब ये से कुछ बना लूँगा क्या यहाँ पर मग्स है सच में, लेकिन मुझे क्याफीन चाहिए हाँ, अभी, ये नहीं हो सकता तो मुझे यही खाना होगा ओहो, कुछ नहीं होगा ये, मुझे कुछ मिठा जाए एक चमचीनी के साथ ये दवाई अंदर चली जाएगी है ना अब इसे दोना भी होगा कुछ गर्म पानी भी चलेगा और इसे कहते हैं एक अलसे इंसान के लिए लाचे बनाना एक शो देखते वग समय बिताना बहुत आसान होता है और चिप्स खतम होना भी तो फिर मेरा हो गया हे, लाना स्टोर से वापस आ गई केविन, मैं घर आ गई बढ़िया है मतलब वो चिप्स बिलाई होगी पर मैं काउट सोटना नहीं जाता तो मैं अपना सोलजर भीज रहा हूँ और साथ में संदेश में फेजना चाहिए बिलकुल सही अब मुझे बहुत जल्द ही अचीचेज मिलने वाली है मैं बोल भी साथ में ही भेज दूँगा हाँ ये क्या है शैन्द एक नोट सच में केविन ये बहुत ही आलसी है तुम्हें और चिप्स चाहिए के तो ये लो लाना तुम्हारा पैर ठीक है मेस्टर ट्रॉक तो जाओ ओफ रोडर के लिए ये कुछ ज़्यादा ही है चिप्स दिलिवरी एक आलसी इंसान का सपना है ना अब मुझे कभी काउट छोड़ना नहीं पड़ेगा मुझे और क्या चाहिए मिना पानी के कोई पिक्निक नहीं होती है ना और अब मझे एक चाप उचाहिए क्या ही तलवार काम करेगी इसमें ब्लीड है है ना हो गया अब सब सेट है ये पिक्निक मजीदार होने वाली है चलो सब कस कर बांद लो हरी खास नीले आसमार मैं आ रही हूँ मुझे स्प्रप के लिए बूच पहन लेनी चाहिए मैं सफीद वालों को गंदा नहीं करना चाहती हो गया मैं टाइम पर हूँ क्या मेरा फोन बजा मैं उसे उठाना तो भूल ही गई भूद कुछ सा आता है रुको वो बहुत गंदी है अभी पूरा घर गंदा हो जाता केविन मुझे मार देगा क्या ये की चड़ है अगर तुम जानवरों की तरह रहना चाहती हो तो बाहर जा कर रहो नहीं पर मैं अपने जूते उतारना नहीं चाहती हेई इन प्लास्टिक बाक्स के बारे में क्या ख्याल है और ये अच्छे काम आएंगे तो जूते क्यों उतारने जब आप ये पहन सकते है इनने अच्छे से बान ले अब इन में से कीचट बाहर नहीं आएगा मैं समझदार हूँ ना हेई आडम जब आप गेम के बीच में हो तो एक सिकंड के लिए भी अपने आखे ना हटाए मैं ये राउंड जीत जाओगा आज मैं तब प्यासा क्यों हूँ चलो भी अभी मत खतम हो जाना मुझे प्यास लग रही है छीक है मैं दुबारा भर कर लाता हूँ इनने सच में बड़े कांच बनाने चाहिए थे हम् ओ हलो स्वीट कोला अब ये कभी खतम नहीं होंगे रुको नहीं एक कैंच नी चिगर गया दोस्तो और केविन भी मैं ठीक हूँ शायद ये क्या है रुको मेरे पास सबसे अच्छा आइडिया है अपने मन पसंद सोडा के साथ कैंच ले और उन्ही साथ में जोड़ दे और एक टेप से इन्हें साथ में बान दे अब एक एक करके इन्हें खोले और अपने मन पसंद स्ट्रॉस डाल दे और आखिर में रबर बैंड सी स्ट्रॉस कोई कठा जोड़े और अपी वाँ ये सच में बहुत बढ़िया है है ना छीक है ड्रिंग्स तैयार है और हम गेम में वापस आ गए अब हम इसको बोल सकते है एक मॉन्स्टर गर्व क्या तुम आरन कर रही हो क्या तुम इसे भी आरन कर दोगी ये मेरी अलमारी में बॉल में के पड़ी थी नहीं ओहो ते लाना प्लीज प्लीज इसे कर दो नहीं छीक है मैं ऐसे ही पहन लूँगा नहीं का मतलब नहीं होता है केवें और अब ये वापस अलमारी में चली जाएगी क्या ये साफ है क्यो बिलकुल नहीं और चेकर्स नहीं और अब बस ये ही रहे गई रुको शायद मैं इसे खुद ठीट कर सकता हूँ हेई विक स्टीन चाहिए शर्ट पर पानी चड़के और फैन आउन कर दे और अब बाकी सब साइन्स पर छोड़ दे जैसे जैसे ये सूखेगी रिंकल्स अपने आप ठीक हो जाएंगे और कुछी मिंटों में ये तैयार है ये बढ़ याशो था हाँ चलो देखें कैसी लगती है कैव ये बिलकुल रिंकल फ्री है कुछ ना करने के लिए शुक्रिया लाना क्लाउस में जल्दी आकर काम कर रहे हो हाँ लेकिन ये शांती पर करार नहीं रहेगी क्या ये केविन है? उसके साथ वाली चेर खाली है तो वो किसे मिलेगी? बक्री गई क्या वो बेर है? तुमक से जल्दी आ जाती हो? ये तो बहुत बढ़िया है तो पहला ऐसा करना चाहती है तो मैं भी इस केम में हूँ मुझे टच अप कर लेना चाहिए और ये लिप्स्टेक आज का दिन बचाएगी अगर आप इसे अपने पैर पर इस तरह लगाए तो ये बलकुल चोट की तरह लगेगी जैसे बहुत जादा लगी हो और गेम शुरू होती है मैं तुम्हें हॉलवे में मिलती हूँ तुम बहुत मजा क्या हो केविन आउच मजे बचालो फिर फैर में दर्थ है लाना क्या तुम ठीक हो नहीं यहाँ पर हाँ बुरा हुआ मैं तुम्हें ले जाता हूँ कुछ लोगों के लिए मर्टी टास्किंग बिलकुर ना मुम्किन है खास कर जब तेज चाक्मों के बात आती है यहाँ नहीं हलो अच्छा है तुम यही हो इस फर को सफाई की ज़रत है ध्यान से छोटी उंगली को कभी नीचा नहीं समझना चाहिए और नाप को भी नहीं नहीं पानी नहीं बच गया भाल भाल बचाना यहाँ कोई जगा है क्या बिल गई यह हेट बैंड मेरा फोन बचाएगा इसे अपनी सर पर लगा ले ओओ कितना प्यारा है अपनी दोस्त को फोन लगाए अर अब इसे इलास्टिक में लगा ले यह दोड़ा मज़ा क्या लगता है लेकिन खाली हाथ होना बहुत बढ़िया है तुम समझदार होके ओओ यह सही है मुझे सांग बहुत पसंद है ओओ किसे का कॉल आ रहा है तुमें क्लब का मज़ा मिस कर रही हो क्या? सच में? मैं आ रही हूँ मैं चल्दी पहुँच जाऊंगी मुझे जाने से पहले बहुत कुछ करना है हाँ, इससे शुरू करते है स्प्रेटनर को भी गर्म करना होगा आहाँ यह गर्म हो रहा है तब तक मैं मेकप कर लेती हूँ हाँ, यह अच्छा है मैं लिप्स और आइस पर एकी टाइम पर कर पा रही हूँ अच्छा, तब वो टाचा आउच यह बहुत गर्म था मुझे ऐसे चीज़ें नहीं करने चाहिए थी मुझे हॉट पैड और ग्लू गर्म लेना चाहिए था और विल्कुल खोने पर ग्लू के लाइन लगाए इसे आदे में फोल्ड करना चाहिए था जब इस सिक्योर हो जाता तो मैं दूसरी साइट पर भी ग्लू लगाती पहली साइट के तरह एक और लाइन और फिर पहली बार के तरह इसे फोल्ड करना था पाफेट मेरे बाल बहुत चंदर लग रहे हैं और अब मैं इसे सेफटी के लिए इसकी पॉकेट में डाल देती हूँ अब मैं जाने के लिए तयार हूँ वाँ मुझे अब इवी नीद आ रहे है दाथ ब्रिश करके शाद मैं जाँ जाऊ और बातों भी चली जाती हूँ टाइंग बचेगा या फिर मुझे वापस बैट बढ़ी जाना चाहिए वाँ ये क्या है सीट उपर है मैं गिर जाती तुम अब इक अब इज़र आओ हमें यहीं क्या हुआ कम मैं सीट उपर करी सच में बस बैठने से बहले सीट नीचे कर लो ये इतना मुश्किल नहीं है मैं इसी नहीं छूना चाहती हूँ ये बहुत गंदा है ठीक है शायद तुम ठीक ही बोल रही थी हेई इस टूद्रश से मुझे एक आड़ी आया इससे? खेज, ये लो फेर तो मुझे मुझे बस टूद्रश और ग्लू चाहिए मैं बृसल के नीचे इससे लगाऊँगा और अब टॉलिट सीट पर ये टॉलिट सीट का हैंडल बन गया अरे वा, ये तो काफी स्मार्ट आइडिया है काफी बहतर हेई, कैसा चल रहा है हाँ, हाँ, ये बहुत मज़ा क्या है हाँ, मैं तो भूली गई, मैं बात सुम जाने थी उसने ये सब अपने सर पर कैसे फिट कर लिया वो, मैं पानी चला दिया अगर टाबलेट खराब हो गया होगा तो हेई, बाग, यही हल है मैं टाबलेट को इसमें रख दूँगी अच्चो से बंग करना जरूरी है हाँ, पर मैं इसे कहा रखूँ ओ, नहीं, ये शावर कैटी में नहीं आएगा रुको, माप करना रोब, मुझे हांगर चाहिए मैं इसे ही हाट आगूँगी और बाग को क्लिप कर दूँगी परफेक्ट, शावर में विडियोज अपना हापी होई, एंटर्टेन्मेंट होगा चैन, इस हाट के बाद मैं कुछ ज़्यादा ही समझतार महसूस कर रही हूँ मुझे इसे को आज ही कतम करना होगा इव, हर जगा चोरा ही चोरा है मैंने बहुत गंद मचा दिया एक सेकंड रुको, मेरे पास एक आइडिया है अब मेरे हाट गंदे नहीं होंगे चलो काम पर लगे अब जब भी मुझे चुप चाहिए मुझे पस अपना सर कुमाना है और उस तरहां गंद भी नहीं मचेगा अभी कोर कि तुम ने बहुत समझदारी वाला काम किया साफ हाथ, जिसका मतलब है यह ऐसे बहुत ज़वी पूरा हो जाएगा यह लास्ट छोट है हाथ, चलो आराम करें एक सोक रह गए और यह भी यह क्या है? यह सारी सोक कहां से आ रहे है? और इनका जोड़ा कहा है? यहाँ एक और है यह हर जगा है और यह तो मेरे बिना पार्टी कर रही है यहाँ एक और पेली वाली है Excuse me, माप करना मुझे आपके चालिज में आपको परिशान नहीं करना था माप करना, मुझे यह सोक्स ठाई है शुक्रिया फिया, क्या सफर था वाह, क्या दिन था मेरे पैर दर्द हो रहे है रुको, क्या इस सोक्स तुम फैला रहे हूँ? हें, अपनी सोक्स सिदर उदर फेकना बन करो देखो, तम्हारी वाज़े से मुझे कितनी सोक्स उठानी पड़ी मुझे बहुत चारी चानल्स पर जाना पड़ा मुझे माफ कर दो, मेरे उपर और सोक्स मत फैको छीक है, तो तक क्या फैको? हाँ, वैसे यह मुझे दो मेरे पास एक अच्छा आईडिया है मुझे फिलो केस्ट आईए और हाँ बल्खल कैची काटना शुरू करते हैं बस थोड़ा सा ज्यादा नहीं अब मैं कवर के सिद्ध खोलूंगी इस कोठा अंगर को थोड़ा मोरना होगा ताकि यह फिट हो जाए और होप जो हमने छेट काटा है उसमें से बाहर आएगा चीक है देखो अपसे तुम अपनी सौक्स यहां रखने वाले हो यह यही रहेगा ताकि आसानी से मिल जाए इस बाग में इधर उधर नहीं चीक है ओह वो कभी कभी बहुत डराती है हेई मैं फ्रेंच फ्राइज लाई येई मेरी फेवरेट ओह पहले तुम ले लू केचप के बेना फ्राइज कौन घा सकता है हाँ बहुत सारे केचप वाह तुमीने लगता तुमने बहुत सारे डाल दी ओह नहीं अभी नहीं मुझे अपनी फ्राइज पर केचप अच्छी नहीं लगती मैं डिप करके खाती हूँ जिसका मतलब है मुझे केचप डालने के लिए थोड़ी जगा चाहिए ठीक है अब कोनी क्रेम हो गए अब मेरे पास केचप के लिए जगा है दिखा मैंने अपनी लिए कॉंटिमेंट फ्रे बना ली खेर जो भी है हाँ मेरे हाथ पर क्या है ये केचप कहां से आए ओह ये तो लीचे से निकल रही है ये तो सारा ही घर आप हो गए ये मेरी भगवान तुम्हारे पूरी चहरे पर फ्राइज है मैंने तुम्हें कहा था ना तुम बहुत कैचप डाल रही हो हाँ हाँ बहुत मज़ा क्या है ना शुक्रे है मेरे बस बर्गर है आज बहुत बुरा दिन है ये अंगल ठीक बनना चाहिए रुखो ये क्या है मेरा नेल कैसे टूट गया ये बहुत बयानक है हाँ मुझे शांत होना होगा और मुझे अपना एमर्जिंसी एमरी बोर्ट चाहिए होगा ओ वहाँ क्या चल रहा है तुम्हें रूल्स पता है ना प्लास में कोई मेक अप का सामान नहीं ओ मैं नहीं चाहते हूँ मुझे पर इस तरह चल लाए मैं अपने नेल फाइल ही कर लेती हूँ एक सेकेंड रुको मेरे पास रिकाइडिया है हाँ ये काम करेगा पहले मैं फाइल को इस तरह रखूँगी और इसके उपर रूलर और अब मैं इन सेंटिमीटर्स को मार्क करती जाओंगी फाइल के बिलकुल आखिर तक बढ़िया सारी मार्क लगगर अब हम नमबस डालते हैं नमबस तो डालने ही पड़ेंगे अगर इससे रूलर की तरह बनाना है इससे साफ साफ लिखें हाँ मेरा प्लान पुरा हुआ अब मैं फाइल कर सकती हूँ हें और ये रूलर की तरह भी काम करेगा क्या बात है मेरे मेल्स एकदम बढ़िया है और होमवग भी ये पेपर सारे मैक्स हो गए ये पुरकुल मजिदार नहीं है अब सब पुरा हो गया बहुत हुआ मुझे इसका हल निकाला होगा इधर आउ स्टेपलर हाँ ये काम क्यों नहीं कर रहा इसमें स्टेपल्स खतम हो गए हाँ बल्कुल हेई एक सिकेंड रुको मेरे पास एक आइडिया है मुझे मालुम हमें क्या करना चाहिए हाँ पेपर सही से संभल गए और आप मेरे एक्जाक्टर नाइक के बारे है मैं दो स्लाइस बनाऊँगी इधर और इधर इसे यहाँ से मोड़ेंगे और टिप्स को दूसरी स्लाइस में टक कर देंगे हो गया ये बिना स्टेपल के साथ में स्टेपल हो गए आख आखिरकार पेपर संभल गए अब ये अलग नहीं होंगे चलो ग्लास में चले ये बहुत बक्वास ग्लास है इतनी बोरिंग कश में घर जा पाती जी हाँ ये प्रॉब्लम कौन सॉल्व करेगा मैं? मुझे चुनो मैं, मैं, मैं तुम बहुत लगी हो तुम ये कर सकती हो मैं इसे सोच कर कैसे करूँ हेई इसमें मेरे मदद करूँ ठीक है मैं इसे सीधर निशानी पर मारूँगी पैंसल पैंसल्स पर निशाना लगाओ अउ, ये क्या हुआ? क्या तुम इसे किसी ने एकिया है? मैं इसे उठा लगती हूँ हाँ, ये काम किया हमें आ गई जल्दे, जगा बदलो टीचर का द्यान भटका हुआ है हाँ, मुझे कुछ बदलना होगा और अपने बालों से बाइंडर्स भी निकाल लेती हूँ हाँ, अब सब ठीक है अब आटिट्यूट भी दो ना चाहिए जी हाँ, ये आख्री पैंसल थी तुम ये एक्वेशन सॉल्फ करोगी भी या नहीं? हाँ, ठीक है पैरा नमबर टो है तुम्हें दो लाइन्स बनाऊँगी और दूसरा नमबर वान है तुम्हें एक लाइन बनाऊँगी और फिर दूसरी लाइन में तीन के लिए थ्री लाइन्स और टू के लिए दो लाइन्स अब हम मार्क्स बनाएंगे बल्कुल इसी तरहाँ अब बनाएंगे dots, जहां हर लाइन मिल रही है, वहां एक एक dot, लगता है इस जगाँ पर 6 dots है, और बेच के section में 7 dots है, और last section में 2 dots है, हो गया, अब हमें बस इसे combine करना है, answer है 672, हो गया, ये बहुत आसान था, देख लेते हैं, रखो, ये तुम्में साब क्या, बहुत अच्छा क्या, ब्रावो, ये बहुत आसान है, प्रेविट, ये कच्रा साफ करो, हर जगा तुमने गंदे कपरे फिलाए हुए है, मज़े परिशान मत करो, आप क्या कर रही है, इस में से बहुत गंदी बदबुआ र रही है, इन्हें धोना होगा, ये सीधा वाशिंग मेशीन में जाएंगे, हो गया, अब मैं थोड़ी ग्रोश्रीज लेने जा सकती हूँ, मुझे यकीन नहीं आ रहा कि मॉम ने ऐसा किया, ओ, मेसेज, ये मैटिसन का है, मुझे तयार होना होगा, मैं क्या पहनू, ओ हा, ये हुई ना बात, रुको, ये कैसी बदबू है, वो, ये बुरा है, मैं नया पेर पहन लेता हूँ, मेरी सॉक्स कहा है, मेरे पास इसके लिए टाइम नहीं है, मेरा मतलब, इससे बुरा और क्या हो सकता है, ये बस सॉक्स है, है ना, मुझे बहुत खुशी हुई कि तुम मेरे घर आए, रुको, मैं अपने जूते उधार लूँ, फिर मैं सूच रही थी, मुझे इतना चाने ही लग रहा, मैडिसन, ओ नहीं, ओ हाँ, ये बहुत बुरा है, मुझे इसे ठीक करना होगा, मॉम ने सारे कपरे धुने में डाल दिये, इसमें तो बहुत समय लग जाएगा, अब मैं क्या करो, हम, क्यो ना, शायद मैं जानता हूँ कि मुझे क्या करना है, मैं अपनी सॉक्स इस बैग में रखूँगा, फिर इसमें डिश सॉप डालूँगा, और थुड़ा पानी, मुझे इस बात का धिहान रखना होगा, कि बैग अच्छे से बन्त हो, अब मैं इन शीकुषपू आ रही है, मुझे बस इने सुखाना है, डेविट, तुम क्या कर रहे हो, क्या, हे माम, क्या तुम ठीक हो, हाँ, बस अपनी सॉक्स उखा रहा हूँ, मैंने तो तुम से पूछा भी नहीं, मुझे जाना है, मैं बहुत ठक गया हूँ, मुझे एक बढ़िया श हे, डेविट, हो, मैंने कहा, तुम्हें कैसा लगा, अच्छी लग रही हो, जानती हूँ, ये बहुत क्यूट है, लो, तुम ये योगर्ट खा सकती हो, शक्रिया, ये अच्छा लग रहा है, मुझे इसी की सुरवत थी, ओ, मैं लगपक भूल गई थी, नहीं, तुमने फिट खराब हो गई, मैं ये नहीं पहन सकती, चेंता मत करो, मेरे पास ये है, हमें बेकिंग सोडा चाहिए, मुझे लगता है, हमें ट्राइ करना चाहिए, मैं इसे दाख की उपर डाल दूँगा, और इस पर लेमन जूस डालूँगा, इतना भी ज्यादा नहीं, आखरकार हमें विने कर जाहिए, अब हम इसे स्क्रब कर सकती है, मैं दाख की उपर डिश सोप डालूँगा, और इसे मिक्स करने के लिए टूट प्रश का यूस करूँगा, अब हम इसे साफ कर सकती है, अब इस जीन्स को सुखाने का समय है, हेर ड्राइर इस काम के लिए परफेक्ट है, बस, हो गया, शक्रिया, मैंने अच्छा काम किया, तो मुझे नहीं हरा सकते डेविट, मैं बहुत अच्छी हूँ, ओ हाँ, वो एक शांदार शॉर्ट था, चलो फिर से खेले, एवा, अपनी जीन्स देखो, क्या, ओ नहीं, घास ने इने गंदा कर दिया, लगता है पर विनेगर डालूँगा, अब इसे रब खरने के लिए हम कपड़े का इस्तिमाल करेंगे, और जादू की तरहा, गास का दा गायब हो गया, मेरे हीरो, चलो अब खेलती है, वाव, मेरा मेकप बढ़िया लग रहा है, मुझे लगता है मुझे अपने कपड़े बदलने हों मेरे पस बहुत सारे कपड़े हैं, ये बढ़िया है, पर मैं ये पहले पहन चुकी हूँ, मुझे इन में से कोई दी पसंद नहीं ये आखरी आउट्फिट है, ये बहुत प्लेन है, शायद मुझे यही पहननी पड़ेगी, ये अची लग रही है चलो फिर नही यहाँ क्या हो रहा है, ये डिसास्टर है, देखो, बस इतना है रखो, मुझे पता है, मुझे वो शेविंग फोम दो मैं ये दाग हटाने के लिए इसका इस्तिमाल कर सकती हूँ, मैं मेकप के उपर फोम डालूँगी और फिर इसे रख करने के लिए तूर ब्रश का इस्तिमाल करती हूँ, बस ध्यान रखना है कि ये सब पर लग जाए फिर मैं इसे एक रख कपरे से साफ कर दूँगी और ये गाइब हो गया वाव, इतनी जल्दी हो गया, मुझे जल्दी करना होगा मेरी शेविंग फॉर्म खतम हो गई क्या ये मैंने किया ये पढ़ाई बहुत बोरिंग है चलो, गेमिंग ब्रेक ले ये मुझे दू, पढ़ाई करो पर मॉम मेरा लाप्टाप देने लेकर जा सकती, मुझे पढ़ना है मॉम चाहे तुम जतने भी तेज हो, मॉंग तुमें हमेशा पकड़ हे लेती है हम, अब मेरे पास बस मेरा फोन ही बचा है मैं इसे कैसे चिपाऊं? शाद मैं अपनी पेंसिल से कुछ बना सकूं अपने फोन को उल्टा करके रखे और एक ग्लू गन से केस के उपर ग्लू का एक जिड़्जाग पाटन बनाए अब ग्लू के उपर कलर पेंसिल रखे और अपनी सारे मन पसंद कालर्स शांदार जल्दी मॉम आ रहे हैं इसे उठा कर दो क्या तुम पढ़ रही हो बच्ची? अच्छे से पढ़ो मॉम को क्या पता? मैं अपनी बिस्ते को आज वे आपके पाटी के लिए टेक्स कर रही हूँ ओ, क्या? ओ, हाँ, आज ही वो दिन है ओ, मॉमी उन्हें ये डस्टर बहुत पसंद आएगा पर मैं इसे किसमें राप करूँ? ओ, ये बॉक्स तो बहुत चोटा है और ये हरा वाला भी इसका साइज में है देखो और इसका क्या? नहीं, ये भी बहुत चोटा है और ये बुक्स वाले बॉक्स के बारे में क्या ख्याल है? ये काफी बड़ा होगा बुक्स बाहर निकाल कर नहीं बिसमें से फिट कैसे करूँ? इन डाश उसको देखें इनी पर आपको काटना है बस हो ही गया ब्लेड से थोड़ा बचकर इन लाइन्स के साथ काटी अब बॉक्स को उटा करें और ट्विस्ट करके ये शेप बनाए अब इसे स्टफिंग से भरें और गिप इसमें डालें और ये फिट हो गया मॉम बहुत खुश हो जाएंगी और राफिंग पेपर ना भूलें हापी बर्ड़े मॉम अब इसे खोलें ओ वाँ मुझे तो यही चाहिए था चलो बिक छोटा सा ग्र्यानोला बार खाएं पर मॉम को रापर की आवास पता है जिसका मतलब है बहुत गंद मचने वाला है ओ उपसीज मॉम बिल्कुल खुश नहीं है अच्छी कोशिश थी प्यारी मामी पर मैं फिर भी ये खाऊंगी बात माट को इस तरह उल्टा करके रुखें अब अपनी स्लिपर के आउटलाइन ट्रेस करें मार्कर से बनाएं ताकि आपको अच्छी से नजर आए जब आप इसे काट लें तो इसे हॉट ग्लू से कावर करें जिग जाग पाटन सही रहेगा अब इसे अपनी स्लिपर के नीचे लगा लिए दूसरा शू ना भूले अब फर्ष साफ हो जाएगा थोड़ी साफ सफाई इधर, थोड़ी साफ सफाई उधर और म्यूजिक चला के ये करने में बहुत मजा आता है एक स्पोट रह गया और इसी तरहा मॉब का फर्ष साफ सुत्रा है तुम कितनी अच्छी बच्ची हो जैनिफर गिर ही आपके स्लिपर्स वाह बहुत अच्छी आवाज है केट ये सुब प्राक्टस का फल है अगला पेज प्लीज क्या, क्या, बस यही यहां और होने चाहिए ये तो ओर्डर में नहीं है तो मैं और और और्गिनाइज़ होना चाहिए केट मुझे देखने दो इन्हें क्योपर एक रखने से बहतर इन्हें पोल्डर्स में रखो अब यह आसानी से मिल जाएंगे ये लो, कभी-कभी माम्स को सबसे अच्छे तरीके पता होते हैं आह, बहुत अच्छा है, है ना?